MEWAR RIYASat के इतिहास की सीरीज के पार्ट ट्वेल्थ में हम बात करेंगे MAHARANA PRATAP के शासनकाल के बारे में। इस पार्ट में हम देखेंगे कि किस प्रकार महाराणा उदय सिंह की मृत्यु के बाद उनके उत्तराधिकार के लिए गए निर्णय को पलटकर MAHARANA PRATAP को मेवाड़ का शासक बनाया गया और MAHARANA PRATAP के शासनकाल में हल्दी घाटी के युद्ध से अकबर के साथ उनके संघर्षों का जो सिलसिला चलता रहा, जो दौर चलता रहा, उस सब पर हम चर्चा करने वाले हैं। मैं रमन भारद्वाज, BHARDWAJ CLASSES से, आइए शुरू करते हैं। MEWAR RIYASat के पिछले पार्ट में, पार्ट इलेवेंथ में हमने यहाँ तक देख लिया था कि 28 फरवरी सन 1572 को होली के दिन गोगुंदा में प्रताप के जो पिता थे महाराणा उदय सिंह, उनका निधन हो गया था, उनका देहांत हो गया था। तो ये यहाँ तक पिछले पार्ट में हम देख चुके हैं। अब इसके बाद आगे हम शुरू करते हैं। देखिए, जब महाराणा उदय सिंह का निधन हुआ तो 28 फरवरी 1572 को ही गोगुंदा में उनका अंतिम संस्कार कर दिया गया था। लेकिन जब महाराणा उदय सिंह का अंतिम संस्कार किया जा रहा था तो उस समय एक तो ग्वालियर के जो शासक थे राम सिंह या राम शाह और सोनगरा अखेराज चौहान जो कि प्रताप के नाना थे, इन्होंने महाराणा उदय सिंह द्वारा जो उत्तराधिकार को लेकर जो निर्णय लिया था उस पर प्रश्न चिन्ह लगा दिया, यानी उस पर एक क्वेश्चन उठाया। अब क्या उत्तराधिकार को लेकर महाराणा उदय सिंह ने क्या निर्णय लिया था, तो थोड़ी सी हम एक बार उसकी चर्चा करते हैं। देखिए, महाराणा उदय सिंह की कुल 20 रानियां थी और जिनसे उनको 25 संतान उत्पन्न हुई थी। अब उत्तराधिकारी की अगर हम बात करें महाराणा उदय सिंह के बाद, तो प्रताप ही योग्य उत्तराधिकारी थे, क्योंकि सिसोदिया सरदार और महाराणा उदय सिंह के जो सामंत थे वो ऐसा ही मानते थे। लेकिन उदय सिंह ने क्या किया, अपने योग्य पुत्र प्रताप को राज्य के अधिकार से वंचित कर दिया और प्रताप के स्थान पर जगमाल को अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया। महाराणा उदय सिंह ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि वो अपनी रानी भटियाणी से प्रेम किया करते थे। रानी भटियाणी जिनका नाम था धीरबाई, तो रानी भटियाणी के प्रभाव में आकर उन्होंने प्रताप को राज्य के अधिकार से वंचित करके भटियाणी के पुत्र जगमाल को मेवाड़ का शासक घोषित कर दिया। तो फिर क्या हुआ, जब महाराणा उदय सिंह की मृत्यु हुई तो एक ओर तो महाराणा उदय सिंह का अंतिम संस्कार चल रहा है, जबकि दूसरी ओर रानी भटियाणी कुछ सरदारों के साथ में मिलके वो अपने पुत्र जगमाल का राज तिलक करवा रही हैं। तो जगमाल जब शमशान भूमि में उपस्थित नहीं था, महाराणा उदय सिंह के अंतिम संस्कार में उपस्थित नहीं था, तो ग्वालियर के शासक राम सिंह या राम शाह ने और सोनगरा अखेराज चौहान ने उत्तराधिकार को लेकर क्वेश्चन उठाया और ये कहा कि महाराणा उदय सिंह ने अपनी मृत्यु से पूर्व ये जो निर्णय लिया है उत्तराधिकारी को लेकर, ये सही नहीं है। और इस निर्णय को पलटते हुए उन्होंने क्या किया, 28 फरवरी 1572 को गोगुंदा में प्रताप का राज्याभिषेक कर दिया और जगमाल को गद्दी से हटा दिया। तो ध्यान रखना, MAHARANA PRATAP का जो प्रथम बार राज्याभिषेक हुआ था वो 28 फरवरी 1572 को गोगुंदा में हुआ था और इनका जो दूसरी बार राज्याभिषेक हुआ था MAHARANA PRATAP का, और राज्याभिषेक जो समारोह मनाया गया था, जो उत्सव मनाया गया था, वो कुंभलगढ़ में मनाया गया था। तो प्रथम बार गोगुंदा में और दूसरी बार कुंभलगढ़ में। ये क्वेश्चन कई बार हमसे पूछ लिया जाता है।
तो ठीक है, Maharana Pratap का राज्याभिषेक कर दिया गया, जगमाल को गद्दी से हटा दिया गया। अब इसके कारण क्या हुआ, जगमाल नाराज हुए और वो मेवाड़ को छोड़कर अकबर के पास में चले गए। तो अकबर ने भी क्या किया, जगमाल को एक तो जहाजपुरा के आसपास का क्षेत्र दे दिया, जहाजपुरा जो कि वर्तमान में भीलवाड़ा में आता है, और इसके अतिरिक्त सिरोही का आधा राज्य भी दे दिया। सिरोही का जो शासक था उस समय वो था सुल्तान देवड़ा, तो सिरोही का आधा राज्य दे दिया और जगमा ये जो जहाजपुरा है इसके आसपास का क्षेत्र दे दिया। लेकिन बाद में जगमाल की देखिए पंद्रह सौ तिरासी में दत्ताणी के युद्ध में मृत्यु हो गई थी। हालांकि ये तो अभी बाद का विषय है, क्योंकि इससे पहले अभी बहुत सारी घटनाओं पर हमको चर्चा करनी है। वापस मैं पॉइंट पर आ जाता हूँ। तो मेवाड़ का अब अगला महाराणा किसको बना दिया, प्रताप को बना दिया गया। तो अब हम थोड़ा सा एक बार Maharana Pratap के बारे में चर्चा कर लेते हैं और उसके बाद फिर इस पार्ट को और आगे बढ़ाएंगे और किस प्रकार से Maharana Pratap और अकबर के मध्य संघर्षों का दौर चलेगा उस सब पर हम चर्चा करेंगे। तो देखिए, Maharana Pratap का जो जन्म हुआ था वो हुआ था नौ मई सन पंद्रह सौ चालीस को कुंभलगढ़ दुर्ग के बादल महल में। प्रताप का शासनकाल है पंद्रह सौ बहत्तर से पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी तक। इनके पिता का नाम हम जानते हैं महाराणा उदय सिंह और इनकी माता का नाम है जयवंताबाई। जयवंताबाई जो है ये सोनगरा अखेरा चौहान की पुत्री थी, यानी सोनगरा अखेरा चौहान प्रताप के नाना थे, जिन्होंने शमशान भूमि में उस समय उत्तराधिकारी को लेकर प्रश्न उठाया था। अब Maharana Pratap का ज्यादातर जो बचपन बीता था वो कुंभलगढ़ के दुर्ग में बीता था और देखिए इनको भीलों के साथ रहने का भी अवसर मिला था Maharana Pratap को, इसीलिए भीलों के साथ में Maharana Pratap के अच्छे संबंध हो गए थे। जब Maharana Pratap के पिता महाराणा उदय सिंह ने गिरवा के आसपास के क्षेत्र में उदयपुर नगर बसाया था तो उस समय प्रताप ने भी महाराणा उदय सिंह का भरपूर सहयोग किया था उस गिरवा के क्षेत्र को विकसित करने में। Maharana Pratap के बारे में एक बात और ध्यान रखें, इनको प्यार से कीका या कूका कहकर पुकारा जाता था। ये जो शब्द है ना कीका, ये राजस्थान के दक्षिण पश्चिम में अगर हम चलें तो ये मेवाड़ के क्षेत्र में बच्चे को प्यार से कीका कहकर संबोधित किया जाता है। तो इसका मतलब हम अंदाजा लगा सकते हैं कि Maharana Pratap की लोकप्रियता कैसी रही होगी, क्योंकि इनको प्यार से ज्यादातर कीका कहा जाता था। तो ये तो अब थोड़ी बहुत हमने Maharana Pratap की जानकारी ले ली। अब हम पार्ट को थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं और एक बार चर्चा करते हैं कि जब Maharana Pratap मेवाड़ के शासक बने तो उस समय इनकी राज्य की स्थिति कैसी थी और किस प्रकार से अकबर जो है वो युद्ध के लिए तैयार था या तैयारी कर रहा था, या अकबर के मन में क्या चल रहा था, अकबर क्या सोच रहा था मेवाड़ को लेकर, अकबर के दिमाग में मेवाड़ की इस समय क्या स्थिति थी। तो देखिए, Maharana Pratap जब मेवाड़ के शासक बने तो उस समय मेवाड़ के ज्यादातर भागों पर मुगलों का अधिकार था। कौन कौन से भाग थे, जैसे एक तो बदनौर हो गया, इसके अलावा रायला हो गया, मांडलगढ़ हो गया और चित्तौड़ हो गया। तो मुख्य भागों पर और अधिकांश भागों पर मुगलों का प्रभाव होने के कारण एक तो मेवाड़ की आय कम हो गई थी और दूसरा मेवाड़ की प्रतिष्ठा भी घट चुकी थी। ऐसा क्यों था? क्योंकि पिछले पार्ट में हमने विस्तृत रूप से चर्चा की थी कि पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ ईस्वी में जब अकबर ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था तो उस समय उसकी विजय हुई थी अकबर की। और मेवाड़ पर आक्रमण करने का एक जो मुख्य उद्देश्य था, हालांकि बहुत सारे कारण थे, वो कारण मैंने आपको बताए थे, उन्हीं कारणों में से एक कारण ये भी था कि राजपुताना के ज्यादातर जो शासक थे वो मेवाड़ की शक्ति को मान्यता दिया करते थे, मेवाड़ के प्रति निष्ठा रखा करते थे। और अकबर के दिमाग में भी ये था कि यदि वो मेवाड़ को पराजित कर दे और मेवाड़ को जीत ले तो ऐसे में राजपुताना के जो बाकी शासक हैं उनकी निष्ठा को भी चोट पहुंचेगी और राजपुताना के बाकी शासक मुगल सत्ता को यानी कि अकबर की शक्ति को मान्यता देना शुरू कर देंगे। तो इसका परिणाम भी यही हुआ, जब अकबर पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ के युद्ध में जीत गया, मेवाड़ को उसने जीत लिया, तो मेवाड़ के अधिकांश भागों पर उसका अधिकार भी हो गया। और अब उसके बाद मेवाड़ की एक तो आय घट चुकी थी, मेवाड़ राज्य की प्रतिष्ठा भी घट चुकी थी और राजपुताना के शासकों ने अकबर की शक्ति को मान्यता देना शुरू कर दिया था। अब इसी का परिणाम यह हुआ कि जब पंद्रह सौ सत्तर में अकबर ने नागौर में अपना दरबार लगाया था, जिसको हम नागौर दरबार के नाम से जानते हैं, तो पंद्रह सौ सत्तर में जब अकबर ने नागौर दरबार लगाया था तो उस समय भी राजपुताना के काफी शासक नागौर के उस दरबार में उपस्थित हुए थे अकबर की अधीनता स्वीकार करने के लिए। और नागौर दरबार के बाद तो दो प्रकार के पक्ष हो गए थे, एक तो वो पक्ष जो कि अकबर के सहयोगी हो गए थे और एक दूसरा पक्ष जो कि अकबर के विरोधी हो गए थे। हालांकि Maharana pratap यानी मेवाड़ की भी अभी ये स्थिति थी कि मेवाड़ अकबर की अधीनता स्वीकार करना नहीं चाहता था, लेकिन अब अकबर ये प्रयासरत था कि किसी भी प्रकार से Maharana pratap उसकी अधीनता स्वीकार कर लें। और युद्ध करने से पहले अकबर ने Maharana pratap को अपने अधीन करने के उद्देश्य से चार दूत भेजे और इन दूतों को हम कहते हैं अकबर का शिष्टमंडल। तो इनका क्रम एक बार मैं बताता हूं और इनकी जो आने का समय है वो समय मैं राजस्थान बोर्ड की पुस्तकों के आधार पर बता रहा हूं। हो सकता है इनके समय के संबंध में आपको अलग-अलग पुस्तकों में अलग-अलग जानकारी हो, लेकिन राजस्थान बोर्ड की पुस्तक के आधार पर यदि समय से संबंधित विवाद होता है किसी प्रश्न में तो आप कोर्ट में जाकर उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो देखिए, अकबर ने ये जो चार दूत भेजे यानी शिष्टमंडल भेजा, तो इस शिष्टमंडल में सबसे पहले अकबर ने भेजा जलाल खां को, और जलाल खां को भेजा था नवंबर पंद्रह सौ बहत्तर में। तो जलाल खां आया, उसने Maharana pratap को समझाने का प्रयास किया, लेकिन Maharana pratap ने अकबर की अधीनता स्वीकार करने से मना कर दिया और जलाल खां को खाली हाथ ही वापस लौटना पड़ गया। ठीक है, अब दूसरे नंबर पर अकबर ने भेजा था मानसिंह को। देखिए, मानसिंह को भेजा था जून पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में, और मानसिंह जो हैं अकबर के एक तो मुख्य सेनापति थे, अकबर के नवरत्नों में से एक थे, और उस समय मानसिंह आमेर के राजकुमार थे। आमेर रियासत जो है यहाँ पर कच्छावा राजपूत शासकों का शासन हुआ करता था और आमेर के शासक थे भगवंत दास, तो भगवंत दास के पुत्र थे मानसिंह। तो मानसिंह यहाँ पर आए और मानसिंह ने भी Maharana pratap को समझाने का प्रयास किया, लेकिन मानसिंह असफल रहे और उनको खाली हाथ ही लौटना पड़ा। देखिए, मानसिंह जब यहां पर आए, मेवाड़ में आए Maharana pratap को समझाने के लिए, तो अकबर ने मानसिंह को एक संदेश भिजवाया था, उसकी भी मैं थोड़ी सी चर्चा कर लेता हूं, जिसकी जानकारी हमको मिलती है एक तो अकबरनामा से और एक इकबालनामा से। अकबरनामा और इकबालनामा से हमको ये पता चलता है कि जब मानसिंह गुजरात से लौट रहा था तो उस समय अकबर ने मानसिंह के पास एक संदेश भिजवाया कि आप जाइए और Maharana Pratap को समझाइए कि वो मुगल सत्ता को, यानी कि अकबर की सत्ता को, अकबर की शक्ति को मान्यता देना शुरू कर दे। यानी सीधे सरल शब्दों में बात करें तो Maharana Pratap को समझाइए कि वो मुगल अधीनता स्वीकार कर लें। अकबर ने यह भी कहा था मानसिंह को कि Maharana Pratap को यह आश्वासन भी दिया जाए कि वो MEWAR RIYASat के आंतरिक मामलों में निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र रहेंगे और साथ ही साथ मेवाड़ को मुगलों से वैवाहिक संबंध स्थापित करने के लिए बाध्य भी नहीं किया जाएगा। तो ये बातें अकबर ने मानसिंह को कही और मानसिंह आए, उन्होंने Maharana Pratap को समझाने का प्रयास किया, मुगल अधीनता स्वीकार करने के लिए काफी प्रयास किया, लेकिन मानसिंह को असफल होकर लौटना पड़ा। यहां पर देखिए, मानसिंह और Maharana Pratap के मध्य में अधिकांश इतिहासकारों द्वारा एक भोजन के समय एक अप्रिय घटना की भी जानकारी हमको मिलती है, जिसकी चर्चा मैं अभी थोड़ी देर में करूंगा। पहले बाकी और जो दो शिष्टमंडल बचे हुए हैं, जो और दो दूत आने बच गए, उनकी एक बार चर्चा कर लेता हूं। उसके बाद फिर मानसिंह और Maharana Pratap के मध्य वो जो घटना हुई थी उस पर चर्चा करेंगे। कौन इतिहासकार उसको सच मानते हैं और कौन इतिहासकार उसको गलत मानते हैं, और इतिहासकारों के अपने क्या-क्या कथन हैं, क्या-क्या तर्क हैं और ऐतिहासिक स्रोत क्या कहते हैं, उन सब पर हम चर्चा करेंगे। तो ये देखो, दो तो ये शिष्टमंडल हो गए। अब तीसरे नंबर पर अकबर ने भेजा था भगवंत दास को। भगवंत दास आमेर के शासक थे, मानसिंह के पिता थे, और इनको भेजा था अक्टूबर सन 1573 ईस्वी में। भगवंत दास भी आए और इनको भी खाली हाथ लौटना पड़ा। और चौथे नंबर पर भेजा था टोडरमल को। टोडरमल जो है वो अकबर के नवरत्नों में से थे और टोडरमल यहाँ पर आए दिसंबर 1573 ईस्वी में। टोडरमल ने भी Maharana Pratap को समझाने का प्रयास किया और इनको भी खाली हाथ ही लौटना पड़ा। अब देखिए, ये जो चार शिष्टमंडल हैं, इनका क्रम और इनका समय आप ये जरूर ध्यान रख लेना, क्योंकि इससे संबंधित सवाल हमसे कई बार पूछ लिया जाता है। तो ठीक है भैया, अकबर ने युद्ध करने से पहले Maharana Pratap को अपने अधीन करने के उद्देश्य से ये शिष्टमंडल भेजा। शिष्टमंडल आया लेकिन असफल होकर लौटना पड़ा। अब हम एक बार उस घटना की बात कर लेते हैं जो Maharana Pratap और मानसिंह की मुलाकात के दौरान मानसिंह के अपमान से जुड़ी हुई है। तो देखिए, एक तो कर्नल जेम्स टोड ने क्या बताया है कि Maharana Pratap और मानसिंह की जो मुलाकात हुई थी, यानी जब मानसिंह दूसरे शिष्टमंडल के रूप में आए थे, दूसरे दूत के रूप में आए थे जून 1573 में, तो उस समय Maharana Pratap और मानसिंह की जो मुलाकात हुई थी वो उदय सागर झील पर हुई थी। उदय सागर झील वर्तमान में आती है उदयपुर में। और इस मुलाकात के संबंध में एक घटना हुई थी जिसको ज्यादातर इतिहासकार मानते हैं और इस हल्दी घाटी के युद्ध का कारण भी बताया जाता है। यह बताया जाता है कि उस समय Maharana Pratap के द्वारा मानसिंह के सम्मान में एक भोज का, एक भोजन का आयोजन किया गया।
लेकिन Maharana Pratap स्वयं उस आयोजन में नहीं गए मानसिंह का स्वागत करने के लिए, बजाय इसके उन्होंने अपने पुत्र कुंवर अमर सिंह को मानसिंह के स्वागत के लिए भेजा। अब जब मानसिंह ने यह कारण जानना चाहा कि Maharana Pratap स्वयं क्यों नहीं आए, तो उनको यह बताया गया कि वो अस्वस्थ हैं इसीलिए नहीं आ सकते। लेकिन मानसिंह ये समझ गया, जैसा इतिहासकार बताते हैं कि मानसिंह ये समझ गया कि आमेर रियासत ने, आमेर रियासत जहां से मानसिंह संबंधित थे, जहां के राजकुमार थे, आमेर रियासत जो कि एक कच्छावा राजपूत रियासत थी, तो मानसिंह ये समझ गया कि आमेर रियासत ने मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली, आमेर रियासत ने मुगलों के साथ में वैवाहिक संबंध स्थापित किए हैं, शायद इसी के कारण Maharana Pratap यहां पर नहीं आए मेरे सम्मान के लिए, मेरे स्वागत के लिए। और इस बात को अपना अपमान समझकर मानसिंह वहां से चला गया और मानसिंह ने अकबर को उकसाया कि वो मेवाड़ रियासत पर आक्रमण करे, यानी अधिकतर इतिहासकार ऐसा बताते हैं। लेकिन मैं एक बार गोपीनाथ शर्मा की बात करता हूं कि गोपीनाथ शर्मा इस संबंध में क्या कहते हैं। जरूरी नहीं सारे इतिहासकार इससे सहमत हों, काफी इतिहासकार हैं जो इसमें, इस पक्ष से सहमत हैं, लेकिन काफी इतिहासकार ऐसे भी हैं जो इस पक्ष से सहमत नहीं हैं। उन्हीं ही इतिहासकारों में से ही एक हैं गोपीनाथ शर्मा। इनकी किताब है Mewar and the Mughal emperors. तो गोपीनाथ शर्मा ने क्या कहा है, इन्होंने लिखा है कि अधिकांश इतिहासकार इस कथा को सही मानते हैं कि इसी के कारण अकबर ने मेवाड़ पर आक्रमण किया, लेकिन हमारे अनुसंधान से यह स्पष्ट होता है, यह प्रतीत होता है कि उस समय के जो स्रोत हैं, यानी जब यह घटना हुई थी उस समय के न तो स्थानीय स्रोतों में और न ही मुगल स्रोतों में इस प्रकार की अप्रिय घटना की जानकारी होना मिलता है। मतलब यह है कि Maharana Pratap ने मानसिंह के लिए एक भोज का आयोजन तो किया होगा, इस प्रकार की घटना तो हुई होगी, लेकिन Maharana Pratap द्वारा मानसिंह के साथ ऐसा अशिष्ट व्यवहार किया गया हो, इस प्रकार की जानकारी हमको नहीं मिलती। आगे गोपीनाथ शर्मा ये कहते हैं कि यदि इस प्रकार की कोई घटना हुई होती तो उसके बारे में बदायूनी अवश्य लिखता। बदायूनी कौन था? देखिए, बदायूनी वही व्यक्ति है जिसने हल्दी घाटी के युद्ध का आंखों देखा हाल लिखा है, मतलब लाइव टेलीकास्ट। बदायूनी ने अपनी किताब मुंतखाब में हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में काफी विस्तृत रूप से बताया है। तो यदि Maharana Pratap ने उस समय मानसिंह के साथ यह अशिष्ट व्यवहार किया होता तो बदायूनी इस बात का उल्लेख अवश्य करता। अब आगे गोपीनाथ शर्मा ये भी कहते हैं कि जैसे कर्नल जेम्स टोड ने हमको बताया है कि Maharana Pratap और मानसिंह की मुलाकात उदय सागर झील के पास में हुई थी, लेकिन अबुल फजल ने इस मुलाकात को गोगुंदा में होना बताया। गोगुंदा भी उदयपुर में आता है, लेकिन अबुल फजल के अनुसार गोगुंदा में इस प्रकार की मुलाकात हुई थी। और गोपीनाथ शर्मा ये कहते हैं कि कर्नल जेम्स टोड की अपेक्षा अबुल फजल ने जो बात कही है वो ज्यादा विश्वसनीय लगती है। अब आगे गोपीनाथ शर्मा दो और स्रोतों का हवाला देते हैं।
एक तो राजरत्नाकर और एक अमर काव्य वंशावली। राजरत्नाकर जो सदाशिव भट्ट के द्वारा लिखा गया है और अमर काव्य वंशावली जो कि रणछोड़ भट्ट के द्वारा लिखा गया है। तो गोपीनाथ शर्मा क्या कहते हैं कि एक तो राजरत्नाकर और एक अमर काव्य वंशावली में Maharana Pratap और मानसिंह की मुलाकात को अच्छे ढंग से होना बताया है। मतलब इस प्रकार की मुलाकात हुई थी, लेकिन महाराणा द्वारा किसी भी प्रकार का अशिष्ट व्यवहार नहीं किया गया था। तो अब सवाल ये उठता है कि ये जो कहानी निकल कर आई, ये जो कथा निकल कर आई, जिसको ज्यादातर इतिहासकार मान्यता भी देते हैं और कर्नल जेम्स टोड भी मानते हैं कि प्रताप के द्वारा मानसिंह का अपमान किया गया होगा, ये कहानी कहां से निकल कर आई? तो इसके संबंध में गोपीनाथ शर्मा ने यह कहा है कि इस प्रकार की घटना का सर्वप्रथम जो संकेत दिया था वो मुहणोत नैणसी के द्वारा दिया गया, और मुहणोत नैणसी का संकेत पाकर ही चारणों और भाटों ने अपनी अपनी मान्यताओं, अपनी अपनी भावनाओं के आधार पर इस कथा में कुछ हेरफेर कर डाला। मतलब ये जो मुलाकात उनकी हुई थी, भोजन का भी आयोजन हुआ होगा, मुलाकात भी हुई होगी, लेकिन ये जो अशिष्ट व्यवहार होने की बात है ये चारणों और भाटों के द्वारा लिख दी गई है, ऐसा गोपीनाथ शर्मा का कहना है। ठीक है, देखिए अब जो भी हुआ, चार शिष्टमंडल आ चुके हैं, चारों को ही असफल होकर खाली हाथ लौटना पड़ा है। तो अब ये निश्चय निश्चित हो गया कि MEWAR RIYASat और मुगलों के मध्य में ये संघर्ष होगा। अब Maharana Pratap ने भी देखिए अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए युद्ध की तैयारियां शुरू कर दी और उन्होंने क्या किया कि एक तो भीलों की टुकड़ी को भील नेता पूंजा के नेतृत्व में मेवाड़ की सुरक्षा में हमेशा तैयार रहने के निर्देश दिए। साथ ही साथ Maharana Pratap ने अपने सामंतों को भी कहा कि वो सतर्क रहें, सचेत रहें और युद्ध के लिए हमेशा तैयार रहें। इसके अतिरिक्त देखो एक कदम और उठाया Maharana Pratap ने। उन्होंने क्या किया, अपनी जनता को मैदानी क्षेत्रों से हटाकर पर्वतीय क्षेत्रों में बसा दिया और मैदानी बस्तियों को बिल्कुल नष्ट कर दिया और यह आदेश भी निकाला कि कोई भी व्यक्ति मैदानी क्षेत्रों में किसी भी प्रकार से अन्न का उत्पादन नहीं करेगा। यदि कोई मैदानी क्षेत्रों में अन्न का उत्पादन करता है तो वो प्राण दंड का भागी होगा। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि देखिए Maharana Pratap ये जानते थे कि जब मुगल सेना आएगी तो मैदानी क्षेत्रों को यदि नष्ट कर दिया जाए, तबाह कर दिया जाए और किसी भी प्रकार के अन्न का उत्पादन नहीं किया जाए तो उनको अन्न और जल की व्यवस्था नहीं हो पाएगी। इसके कारण वो लंबे समय तक नहीं टिक पाएंगे, क्योंकि जब शत्रु दल आता था तो वो रसद की यानी खाने पीने की सामग्री की जो व्यवस्था करता था वो वहीं के आसपास की बस्तियों से ही करता था, इसलिए पहले ही आसपास की बस्तियों को उजाड़ दिया गया। अब सारी जनता को और सेना को जब पर्वतीय क्षेत्रों में तैनात कर दिया गया तो इसका भी एक फायदा यह था कि जो सेना ऊंचाई पर है हमेशा एडवांटेज उसको ही होता है। अगर कोई सेना पहाड़ी से नीचे लड़ रही है और कोई सेना पहाड़ी के ऊपर लड़ रही है तो ऊपर जो सेना बैठी हुई है वो ही हमेशा फायदे में रहती है। अब ये तो Maharana Pratap की तैयारियां थी। अब दूसरी ओर अकबर ने क्या किया, अकबर आया हुआ था इस समय अजमेर में, और अजमेर में उसने अपनी सेना का नेतृत्व मानसिंह को और सहायक सेनापति आसफ खां को बनाया और अपनी सेना को रवाना कर दिया मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए। तो देखिए 3 अप्रैल सन 1576 ईस्वी को अकबर की सेना मानसिंह और आसफ खां के नेतृत्व में अजमेर से रवाना हुई और मांडलगढ़ के मार्ग से होते हुए, मांडलगढ़ वर्तमान में आता है भीलवाड़ा में, मांडलगढ़ के मार्ग से होते हुए और मेवाड़ा पहुंची। मेवाड़ में उसकी सेना आई राजसमंद के खमनोर के पास में मोलेला गांव में। तो एक और तो मुगल सेना मानसिंह और आसफ खां के नेतृत्व में मोलेला गांव में तैनात हो गई और दूसरी ओर Maharana Pratap की जो सेना है वो लॉन्चिंग स्थान पर अभी तैनात है। अब दोनों ही सेनाएं एक दूसरे की शक्तियों का जायजा लेने में लगी हुई हैं कि शत्रु कितना पावरफुल है, शत्रु, शत्रु की क्या-क्या विशेषताएं हैं उसकी सेना की और क्या-क्या उसकी कमजोरियां हैं। अब इन्हीं सब के बीच में दोनों के मध्य एक युद्ध होगा जिसके बारे में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं और सुनते आ रहे हैं, HALDIGHATI KA YUDDH, और उसकी चर्चा हम करेंगे MEWAR RIYASAT के नेक्स्ट पार्ट में। Thank you.